Hello everyone, welcome to Electrical Engineering M C Qs. आज के सेशन में हम लोग MP Sub Engineer के लिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में जो आपको टेक्निकल में हंड्रेड क्वेश्चंस पूछे गए थे प्रीवियसली, वो हम लोग डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। आपको पता है MP Sub Engineer की काफ़ी अच्छी रिक्रूटमेंट एमपी ने रिलीज कर दी गई, उसी को ध्यान में रखते हैं हम लोग इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग सब्जेक्ट में से जो भी आपको हंड्रेड क्वेश्चन टेक्निकल में पूछे गए थे वो हम लोग डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपको इस साल के प्रिपरेशन की स्ट्रेटेजी के लिए प्रीवियसली किस तरीके से क्वेश्चन को पूछे गए थे ये जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको आज के सेशन में बताने वाला हूँ, और साथ साथ कौन से कौन से सेशन आपको रेफर करने होंगे वो भी मैं आपको आज के सेशन में बताने वाला हूँ। ओके, सबसे पहले तो आपका जो उसका एग्जामिनेशन पैटर्न है वो आपको पता करना होना पता होना चाहिए, जिसमें general knowledge, general reasoning ability, general Hindi, general science, general English, computer knowledge, general maths, ऐसे हंड्रेड नॉन टेक्निकल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उसी के साथ आपके टेक्निकल में भी हंड्रेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Combined two hundred marks two hundred questions के लिए आपको पूछे जाते हैं। ठीक है, that means इसका और इसका जो कंप्लीट टाइमिंग है वो थ्री आवर्स का आपको टाइमिंग एग्जामिनेशन में बनता है। ठीक है, आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी होगी कि आपको नॉन टेक्निकल प्रिपेयर करना उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना आप टेक्निकल को फोकस करते हो। ठीक है, क्योंकि इक्वल इंपॉर्टेंस आपको देना पड़ेगा, क्योंकि आपको यहाँ पे जो वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं अलग अलग टॉपिक्स के ऊपर। इसलिए मैं आपको जो आप आने वाले स्लाइड्स में कुछ चीज़ें बताऊंगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन से आपको गो थ्रू करने होंगे। सबसे पहले तो आपको ये चीज़ बता दूं, अभी अभी रिसेंटली जो भी शिफ्ट्स में अलग अलग शिफ्ट्स में क्वेश्चंस पूछे गए थे नॉन टेक्निकल के, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो जनरल नॉलेज का सेशन हो गया, ठीक है, सेवेंटी प्लस क्वेश्चन का एक सेशन ये हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिया COACHIFY चैनल के ऊपर। ठीक है, नेक्स्ट टाइम हमारे पास में कंप्यूटर अवेयरनेस के जो क्वेश्चन पूछे गए थे सारे शिफ्ट में, मैंने एक चीज़ मेंशन कर रहा हूँ कि जो भी ऑल शिफ्ट्स थे, ठीक है, उसमें जो भी क्वेश्चंस आपको पूछे गए थे कंप्यूटर अवेयरनेस में, ठीक है, वो हमने एक ही सेशन में एक्सप्लेन कर दिया। हालांकि हमने ही पढ़ाया इसको, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जाके देखना होगा। और आज ही हमने इसको सामान्य हिंदी का जो भी हिंदी का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट ग्रामर है कॉन्सेप्ट के साथ में इसका भी सेशन हमने अपलोड करके रखा है। ठीक है, सारे शिफ्ट में जो आपको नॉन टेक्निकल के क्वेश्चंस पूछे गए थे हमने कंबाइंड तीनों सेशंस में हमने इंक्लूड करके रखे हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको जाके देखना होगा। इसकी जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ, इस वीडियो के बाद आपको जाके देखना होगा, आपको सारी चीज़ें एग्जामिनेशन पैटर्न किस तरीके से आया था पता चल जाएगा। साथ साथ आपको बता दूं, कंप्यूटर अवेयरनेस को प्रिपेयर करना होगा तो आपको दो मैराथन जाके देखनी होगी, COACHIFY चैनल के ऊपर फ्री में अवेलेबल है। साथ साथ इसका ई बुक भी आपको COACHIFY के एप्लीकेशन के ऊपर मिल जाएगा। फिफ्टीन रुपीज़ में कंबाइंड ई बुक है, दोनों भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके कंप्यूटर अवेयरनेस के हर एक एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर करने के लिए। साथ साथ आपको नॉन टेक्निकल की जो ई बुक ये मस्ट है, आपके हर एक एग्जामिनेशन में काम में आने वाला है। इसका वैलिडिटी वन ईयर है। इसका एडवांस मैराथन भी है, ये आपको देखना होगा। ये हमारा ऑलरेडी फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे COACHIFY के यूट्यूब चैनल के ऊपर अवेलेबल है। अगर आप इसको नहीं देखना चाहते तो इसका ई बुक भी आप परचेस कर सकते हो। इस ई बुक के लिए मैं आपको एक कूपन कोड प्रोवाइड करा देता हूँ, फ्लैट फोर्टी कूपन कोड लगाएगा, आपको जो नॉन टेक्निकल का ई बुक है आपको सिर्फ सिक्सटी रुपीज़ में मिलेगा, जिसका वैलिडिटी वन ईयर रहेगा। आप इसको एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा। एक सौ पचास पेजेस का ई बुक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट आपको कंटेंट देखने को मिलेगा। अगर इसका आपको डेमो चाहिएगा तो मुझे ज़रूर मांगिएगा, टेलीग्राम चैनल के ऊपर ऑलरेडी डेमो अपलोडेड है। साथ साथ आपको मैथ्स की मैराथन इसको गो थ्रू करना होगा। अगर आप इस एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर करना चाहते हो सारे टॉपिक्स आपको एक ही सेशन में मिल जाएंगे। ये मैराथन इस तरीके से हमने फ्रेमवर्क किए कि आपको हर एक एग्जामिनेशन के लिए काम में आएगा। ये हमने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन भी किया था। ओके, साथ साथ अगर आपको हिंदी का मैराथन देखना होगा कि हिंदी का मैराथन भी हमने अपलोड करके रखा है कुछ ही दिनों पहले, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स उसको मिला है। सारे टॉपिक्स आपको हिंदी के एक ही सेशन में कवर हो जाएंगे और साथ साथ आने वाले जो आपके टॉपिक्स रहेंगे उसमें भी हम लोग ये डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स को सीरीज वाइज डिस्कस करेंगे। ओके गाइस, और इसका ई बुक भी अवेलेबल है सिर्फ फिफ्टीन रुपीज़ में हमारे COACHIFY के एप्लीकेशन के ऊपर, ठीक है। दोनों भी एप्लीकेशन को लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, डाउनलोड करिएगा सो that आपको आपके जो हमारे टेक्निकल के as well as non technical के कोर्सेज है वहाँ पे आपको मिल जाएगी। साथ साथ आपको four in one special course और ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन का जो हमारा लेटेस्ट कोर्स है आप इसको भी जाके परचेस कर सकते हो। काफ़ी इंपॉर्टेंट टेबल्स और चार्ट के साथ हमने यहाँ पे क्वेश्चंस प्लस थियरी एक्सप्लेन किए, सारे एग्जामिनेशन के लिए वैलिड रहेगा, जिसकी वैलिडिटी है वन ईयर। इसमें भी आप कूपन कोड लगा सकते हो जे फिफ्टी और फ्लैट फोर्टी का कूपन कोड, ये दोनों भी सेशंस के लिए आप लगा सकते हो, इंपॉर्टेंट है। दोनों भी चैनल के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अभी हम लोग हमारे सेशन को शुरू करते गए और देखते हैं हमारा सबसे पहला क्वेश्चन। ये क्विकली सेशन में बताने वाला हूँ, आने वाले हमारे जो रेगुलर सेशन रहेंगे उसके अंदर हम लोग डिटेल में क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, electronic ohm meter uses operational amplifier as, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक ओम मीटर में ऑपरेशनल एम्पलीफायर का क्या काम रहता है, वो एज अ बफर एम्पलीफायर करके उसमें यूज किया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the oil that is used in a transformer should be free from. जो ऑयल हम लोग यूज करते हैं ट्रांसफार्मर के अंदर वो किसके आ, मुक्त होना चाहिए, that means उसमें क्या चीज़ नहीं रहनी चाहिए, उसमें जो मॉइस्चर है वो नहीं रहना चाहिए, ठीक है। ये बात आपको ध्यान में रखना होगा। अब मॉइस्चर को कंट्रोल करने के लिए हम लोग कौन सा डिवाइस यूज़ करते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। काफ़ी बेसिक्स है और काफ़ी एग्जामिनेशन में पूछता है, ठीक है। तो जो मॉइस्चर फ्री होना चाहिए ट्रांसफार्मर का ऑयल, ठीक है, जो ऑयल हम लोग यूज़ करते हैं ट्रांसफार्मर में, उसके हालांकि काफ़ी डिफरेंट प्रॉपर्टीज होती है, इंपॉर्टेंट कि वो इंसुलेटिंग मीडियम करके भी वर्क करता है, ठीक है, एज अ वो करके हमारा लाइक कूलिंग मीडियम करके भी वर्क करता है हमारा ट्रांसफार्मर ऑयल। ओके, तो जो ट्रांसफार्मर ऑयल यूज़ करते हैं उसमें मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। देखते हैं अभी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास, how many watt meters would be required to measure power in a three phase four wire system. अब ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे हमारे पास में थ्री फेजेस है और फोर वायर सिस्टम है। That means three phases में हमारे फेजेस कौन से है, आर वाई बी और एक नेक्स्ट है हमारा न्यूट्रल। तो इसको मेजर करने के लिए हमारे पास में थ्री वाट मीटर की रिक्वायरमेंट रहेगी। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is which of the following countries have a biggest coal reserve in the world. सबसे ज़्यादा कोयला का जो भंडार है वो कौन से देश में है, ऐसा पूछा गया था क्वेश्चन में, तो वह है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। इसमें अगर हम लोग परसेंटेज की बात करते हैं तो twenty two point three percentage है ये कवर करता है कोल रिजर्व, ठीक है। उसके बाद में आता है रशिया, then आता है ऑस्ट्रेलिया, then आता है चाइना। ओके, ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is what is reactance relay. मैंने आपको काफी बार ये क्वेश्चन पढ़ाया था। रिएक्टेंस रिले क्या होता है? रिएक्टेंस रिले होता है हमारा एक over current relay with directional restraint, ठीक है, over current relay with directional restraint, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया कि directional restraint over current relay ऐसा मेंशन किया था, तो आप ये ध्यान में रख लीजिएगा। तीनों भी इंपॉर्टेंट है, impedance, reactance and mho relay. जैसे इंपिडेंस रिले होता है voltage restraint over current relay, reactance relay होता है over current relay with directional restraint, and mho relay is a voltage restraint directional relay. आपको ये बात ध्यान में रखनी होगी, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है six, What is eureka? Eureka एक क्या है, ठीक है, ये एक अलॉय है, किसका किसका, निकेल और कॉपर का। निकेल प्लस कॉपर मिला के ये यूरेका बनता है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा ये यूरेका का जो है इंडस्ट्रियल यूज कौन से एप्लीकेशन में होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स मार्क करके आप मुझे आपका जो शॉर्ट आंसर है मुझे बताइएगा जरूर, क्योंकि ये इंटरव्यू में भी आपके वाइवा में भी पूछा जाता है, ठीक है। Next question is full form of P I D. Basic सा क्वेश्चन है, पी I D का फुल फॉर्म क्या होता है, Proportional integral derivative, P I D control जिसको हम लोग कहते हैं, प्रोपोर्शनल इंटीग्रल डेरिवेटिव इसका फुल फॉर्म है। Next question is what is the full form of I F M A? I F M A का फुल फॉर्म यहाँ पे पूछा गया था, उसका फुल फॉर्म होता है International Facility Management Association, International Facility Management Association. Option one इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is what is the alternative name of arc welding? Arc welding का अल्टरनेटिव नाम क्या है, वो आपका होता है नॉन प्रेशर वेल्डिंग, ठीक है। मैं आपको अगर चाहते हो कि जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वेल्डिंग्स में आपको एक्सप्लेन करूँ तो मुझे ज़रूर मेंशन करिएगा कि कितने स्टूडेंट्स जो है वो इंटरेस्टेड है कि इस वेल्डिंग के टॉपिक को समझने के लिए, ठीक है। मैं हम लोग जल्दी से जल्दी इसका डिटेल में एक सेशन लेके आएंगे, ठीक है। तो आपको फिलहाल इसको ध्यान में रखना होगा, arc welding is a type of non pressure welding. Next question is what is the condition at which transformer gives maximum efficiency? Transformer की मैक्सिमम एफिशिएंसी कब होती है गाइस? काफ़ी स्टूडेंट इसको ऑलरेडी जानते होंगे कि जब हमारे आयरन लॉसेस है कॉपर लॉसेस के बराबर हो जाते हैं, उस कंडीशन में हमारे पास मैक्सिमम एफिशिएंसी हमारा ट्रांसफार्मर प्रोवाइड करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तो coefficient of adhesion is high. Coefficient of adhesion कब हाई होता है? जब हमारा रेल्स ड्राई रहती है, ठीक है, ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। जब हमारे वेट रहेगी कंडीशन तब हमारा coefficient of high coefficient of adhesion काफ़ी लो रहेगा। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is for lighting a passenger coach of a long distance train, how many how is the power provided? आपने देखा होगा कि लॉन्ग कोच रहती है, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेन रहती है, ठीक है, तो उसके जो डिफरेंट डिफरेंट कोचेस रहते हैं, ओके, आपने देखा होगा उसको किस तरीके से पावर प्रोवाइड की जाती है, उसको इंडिविजुअल जनरेटर लगे रहते गए, ठीक है, बोगी के, ठीक है, और बैटरीज के द्वारा उसको पावर की जाती है। तो ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास में, ballistic test are used in a magnetic measurements to determine, ठीक है, बैलिस्टिक टेस्ट जो यूज की जाती है मैग्नेटिक मेजरमेंट में वो किसको पता करने के लिए यूज करते हैं हम लोग, फ्लक्स डेंसिटी को, मैग्नेटाइजिंग फोर्स को और बी एच कर्व को और इसके हिस्टेरिसिस लूप ऑफ स्पेसिमेन को, ठीक है। तो आपको ध्यान में रखना होगा। अगर आपको बी एच कर्व में काफ़ी बार कंफ्यूजन होता है तो उसके लिए भी मैंने पंद्रह मिनट का सेशन अपलोड करके रखा है, वो आप जाके देख लीजिएगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को बी एच कर्व जो हिस्टेरिसिस लूप किस तरीके से फॉर्म होता है हमारा, ठीक है, अगर ये हिस्टेरिसिस लूप किस तरीके से फॉर्म होता है हमारा, ये अगर आपको जानना होगा तो आपको ये सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। तो ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है, ध्यान में रख लीजिएगा, option four will the correct answer. Next question is the drive that is suitable for mines where explosive gases exist. ठीक है, जो ऐसी ड्राइव कहाँ पे सूटेबल है जहाँ पे हमारा एक्सप्लोसिव गैसेस का यूज होता है, वो है हमारे पास में बैटरी इंजन। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, battery engine, that means the drive which is suitable for Mines where explosive gases, explosive gases जहाँ पे यूज होते हैं वहाँ पे हम लोग बैटरी इंजन का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, what are the components of digital multimeter. Digital multimeter के क्या क्या कंपोनेंट है, इंटरनल कंपोनेंट की बात कर रही है, कौन से कौन से इसके अंदर छोटे छोटे पार्ट्स हमारे पास में है। तो उसके अंदर रहता है एक अल्टरनेटर, एक ए डी सी रहता है और डिस्प्ले रहता है और एक रिकॉर्डिंग मैकेनिज्म रहता है। तो ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is what are the fault diverters basically. Fault diverters मतलब क्या होता है, वो क्या होते हैं हमारे फास्ट एक्टिंग स्विचेस, ठीक है, ध्यान में रखना होगा। इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा fast switches. Fast acting switches जो रहते हैं these are nothing but the fault diverters. Okay, option three इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा गाइस। देखते हैं हमारा next question, if a material is a is to be used for a fuse. अगर हमें फ्यूज के लिए एक मटेरियल यूज करना होगा, ठीक है, तो उसके लिए उसकी क्या प्रॉपर्टीज होनी चाहिए, ऐसा क्वेश्चन में पूछा गया। तो सबसे पहला मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसका कि उसकी मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी लो, ठीक है, लो होना चाहिए, सो that वो जल्दी ब्लोन ऑफ हो, ओके, और उसका लो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस भी रहना चाहिए। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is the creepage distance is what. Creepage distance ये क्या है, ये है हमारा shortest distance between two conducting parts along the surface of a insulating material. इसको हम लोग कहते हैं क्रीपेज डिस्टेंस। ये थोड़ा यूनिक क्वेश्चन है, ध्यान में रख लीजिएगा। Next question is which of the following instruction is greater than equal to. Greater than equal to, ठीक है, माइक्रोप्रोसेसर में कौन सी इक्वेशन हमें बताती है, तो इसका काफी सिंपल है, जी ई क्यू, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इस तरीके से इंस्ट्रक्शन भी आपको ध्यान में रखने रहते हैं। ओके, देखते देखते हैं अभी हमारा next question, which of the following is a good application for P L C time interrupt. ठीक है, P L C time interrupt का काफ़ी एक हमारा एप्लीकेशन क्या है, वो है हमारे पास में P I D function block. ठीक है, एक P I D proportional integral derivative function block एक एग्जांपल है हमारा P L C time interrupt का। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is a input device to a P L C. P L C के लिए मैंने आपको बताया था जो हमारा एक स्पेशल कोर्स है फोर इन वन, ठीक है, फोर इन वन जो कोर्स है उसमें मैंने आपको पी एल सी के ऊपर काफ़ी अच्छे तरीके से एक्सप्लेनेशन दिया है, तो यहाँ पे हमने वो डिस्कस भी किया था। जिन स्टूडेंट्स ने देखा होगा उनको काफ़ी अच्छे तरीके से समझ में आएगी कि इनपुट डिवाइसेस क्या होते हैं जो पी एल सी को कनेक्टेड रहते हैं और आउटपुट डिवाइसेस क्या होते हैं। तो जो सेंसर है, ठीक है, ये सेंसर क्या करते हैं, सेंस करते हैं हमारी क्वांटिटी को, ठीक है, और वो फीड करते हैं हमारे पी एल सी को, ठीक है, तो ये होता है हमारा इनपुट डिवाइस। हालांकि रिले, सोलेनॉइड, मोटर स्टार्टर ये हमारे आउटपुट डिवाइसेस में कंसिडर हो जाते हैं। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा guys. Next question is which of the following is a part of tower that is buried under the ground. ऐसा कौन सा पार्ट है, ठीक है, टावर का जो जमीन के अंदर गाड़ा होता है, ठीक है, वो होता है हमारा एंकर, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो एंकर। इस तरीके से आपने देखा होगा रियल लाइफ में, ठीक है, this has been like underground buried, okay, इस तरीके से आपने देखा ही होगा, जनरली वो टावर में कनेक्टेड रहता है, ठीक है, इसमें गाय वार कनेक्टेड रहते हैं। Okay, next question is which of the following is an example of plastic welding. Plastic welding का इसमें से कौन सा एक एग्जांपल है, दो अभी तक क्वेश्चंस हो गए गाइस, ठीक है, यूटिलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल में, ठीक है, जो आपको वेल्डिंग से क्वेश्चन पूछे गए थे, हम लोग को ऐसा लग रहा है कि आपको वेल्डिंग का सेशन जल्दी से जल्दी प्रोवाइड कराना है करके, ठीक है। रेजिस्टेंस वेल्डिंग एक एग्जाम्पल है प्लास्टिक वेल्डिंग का। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। सीधा सीधा एक आपको चार्ट प्रोवाइड करा दूंगा, उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वेल्डिंग्स आपको समझ में आ जाएंगे। वो एक बार आप अच्छे तरीके से समझ लोगे तो आपको कोई भी इस तरीके से बेसिक सा क्वेश्चन बनता है तो आपको आसानी से आ जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in high voltage transmission why are the conductors lines suspended from the towers. ठीक है, ये कंडक्टर लाइंस सस्पेंडेड क्यों रहती है हमारे टावर्स के, ठीक है, ऐसा क्वेश्चन में पूछा गया। ये क्या करते हैं हम लोग, to increase the clearance from the ground, ground से क्लियरेंस हमें बढ़ाने के लिए ये इस तरीके से सस्पेंडेड रहती है from towers. Okay, option one इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is, in a conductor the effective resistance and the ohmic resistance are the same. ठीक है, कंडक्टर के अंदर इफेक्टिव रेजिस्टेंस और ओहमिक रेजिस्टेंस सेम रहते हैं। कब ऐसी कंडीशन रहती है, जब हमारा करंट जो है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होता है हमारे कंडक्टर क्रॉस सेक्शन के ऊपर। अगर हमारे कंडक्टर है, इसको हम लोग स्किन इफेक्ट भी मानते हैं, तो इसके अंदर करंट जो है वो अगर हमारा प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूटेड है तब उसका इफेक्टिव रेजिस्टेंस और ओहमिक रेजिस्टेंस सेम रहते हैं। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। स्किन इफेक्ट में क्या होता है कि जब हमारा ए सी करंट क्या करता है उसके सरफेस में से फ्लो होने के लिए देखता है, और डी सी करंट हमारा इंटरनली फ्लो होता है, तो जो उसका आउटर पोर्शन है डी सी करंट में वो इनफेक्टिवली यूज यूज नहीं होता, और ए सी करंट में जो इनका इनर पोर्शन है, ठीक है, वो यूज नहीं होता। ठीक है, इसलिए हम लोग स्ट्रैंडेड कंडक्टर्स का इस्तेमाल भी ए सी ट्रांसमिशन में करते हैं। तो आपको ये बात ध्यान में रखनी होगी कि इफेक्टिव रेजिस्टेंस और ओहमिक रेजिस्टेंस कब सेम रहेंगे, जब उसका करंट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होगा करंट कंडक्टर क्रॉस सेक्शन में। तो ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is, heat is transferred in air and water by. Air और वाटर में हीट का किस तरीके से स्थलांतरण होता है, ऐसे क्वेश्चन में पूछा गया। तो वो काफी सिंपल सा बेसिक सा क्वेश्चन है गाइस, इन्होंने पूछ लिया। वो होता है बाय कन्वेक्शन। ठीक है, आपको रेडिएशन, कंडक्शन एंड कन्वेक्शन किस तरीके से होता है आप इसको ग्राफिकल, आप इस इमेज के फॉर्म में देख सकते हो। ठीक है, कंडक्शन किस तरीके से होता है, ये इंटरनली जो वाटर में हमारे पास हीट जो ट्रांसफर हो रही है वो हमारी कन्वेक्शन के द्वारा, ठीक है, और रेडिएशन क्या है ये आपको समझ में आना चाहिए। ठीक है, और कंडक्शन किस तरीके से होता है आप इस इमेज को देख के एक बार पॉज कर लोगे तो आप समझ में आ जाएगा। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ठीक है, next question is, a good daylight illumination is. A good daylight illumination कितना रहता है, कितना लक्स रहता है, वो रहता है हमारा four hundred lux. Okay, lux किसका यूनिट है, इल्यूमिनेशन का। इल्यूमिनेशन के ऊपर दो से तीन सेशन ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिए, काफी इंपॉर्टेंट है, जाके जरूर देखिएगा। Next question is, how are voltmeter and ammeter connected in a circuit. काफी बेसिक सा क्वेश्चन पूछा गया कि वोल्टमीटर और एमीटर को किस तरीके से कनेक्ट करते हैं, पॉज करके आप खुद ही बता सकते हो। वोल्टमीटर और एमीटर हम लोग पैरेलल और सीरीज में कनेक्ट करते हैं, that means ammeter हम लोग सीरीज में कनेक्ट करते हैं और वोल्टमीटर हम लोग पैरेलल में। ठीक है, ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is, under what conditions are screwed conduit use. ठीक है, स्क्रूड कंड्यूट हम लोग कौन से कंडीशन में इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, देखिए ये ऐसे क्वेश्चंस आपको काफी बार बनते हैं। जब हमारा वोल्टेज रहता है बिटवीन टू फिफ्टी से लेके सिक्स हंड्रेड वोल्ट के बीच में, तब उस केस में हम लोग स्क्रूड कंड्यूट सर्किट का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is, the circuit breaker that takes minimum time for installation is. सबसे कम टाइम लगने वाला सर्किट ब्रेकर हमारा कौन सा है इन चार ऑप्शन में से, वो है हमारा S F six sulphur hexafluoride circuit breaker. काफी बेसिक रेडी टू यूज वाला हमारा, उसके डायरेक्टली मॉड्यूल से रहते हैं, हम लोग उसको काफी कम टाइम में इंस्टॉल कर सकते हैं।
Next question is what should be the minimum height at which the overhead lines that supply power to tram cars are installed. तो उसके मिनिमम हाइट कितना होना चाहिए, वो होना चाहिए हमारा टेन मीटर्स का। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का correct answer. Ten minute metre का मिनिमम हाइट होना चाहिए जहाँ पे हमारे ओवरहेड लाइंस, ठीक है, जो सप्लाई करते पावर ट्राम कार्स को, वो इंस्टॉल कर सके। ओके, ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is which type of which type does X Y recorder belongs to. एक एक्स वाई रिकॉर्डर क्या होता है, ठीक है, ठीक है, ये होता है हमारा एक्स एक्सिस, ये होता है हमारा वाई एक्सिस, ठीक है। ये एक्स वाई रिकॉर्डर क्या होता है, एक हमारा ग्राफिक रिकॉर्डर होता है, ठीक है। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is dash is used to measure frequency. Frequency measurement के लिए हम लोग वेन्स ब्रिज का इस्तेमाल करते हैं। आपको एक चार्ट मैंने प्रोवाइड किया था, उससे आप समझ लेना कि जो मेजरमेंट के आपको डिफरेंट डिफरेंट ब्रिजेस पूछ रहे थे वो एक ही चार्ट के अंदर आपको कंबाइंड मैंने एक्सप्लेन किए थे, ठीक है। आने वाले सेशंस में मैं आपको फिर से एक बार बता दूंगा। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा guys. Next question is dash is usually controlled by a turbine and a governor, ठीक है। जनरली फ्रीक्वेंसी जो है हम लोग टर्बाइन की स्पीड और गवर्नर को एडजस्ट करके कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is dash is the difference between the true and exact value measured value of unknown quantity. Unknown quantity का डिफरेंस क्या होता है, that means true और एग्जैक्ट वैल्यू और मेजर्ड वैल्यू का जो डिफरेंस होता है उसको हम लोग कहते हैं एब्सोल्यूट एरर, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा option one. Next question is if a phase sequence indicator rotates clockwise, ठीक है। अगर हमारा फेज सीक्वेंस है आर वाई बी और अगर हमने उसको चेंज कर दिया, ठीक है, बी आर वाई, ठीक है, ये भी हमारा सेम है, ठीक है, आर वाई बी, ठीक है, आप देख सकते हो आर वाई बी, तो हमारा कोई इसमें कोई भी इफेक्ट नहीं होगा, ठीक है। It will rotate clockwise only, वो एज it is रहेगा। अगर हम लोग जैसे आर वाई बी क्या है तो हम लोग आर बी वाई करते तो इस केस में हमारा रोटेट हो जाएगा, ठीक है, उल्टा हो जाएगा। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना होगा, इसलिए इसका क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन फोर, ठीक है, आर वाई बी इस तरीके से, ठीक है। तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं बी आर वाई, ठीक है, या फिर आर, या फिर हम लोग वाई से शुरू कर रहे थे वाई बी आर, ये भी सेम सीक्वेंस हो जाएगा। तो आपको इस तरीके से लॉजिकली आंसर्स को मार्क करना रहता है। Next question is why electric braking is preferred. Electric braking हम लोग क्यों प्रेफर्ड करते हैं? Because it avoids wear of trucks, ठीक है, ये वियर ऑफ ट्रक्स अवॉइड कराता है, ठीक है, रगड़ने से बच, रगड़ने से बचाता है, इसलिए हम लोग इलेक्ट्रिक ब्रेकिंग को प्रेफर करते हैं। और ये हमारा काम रीजनरेटिव ब्रेकिंग भी करता है, ठीक है, not regenerative braking हम लोग हम लोग कह सकते हैं कि जनरली एक इफेक्टिवली उसके जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप रहते हैं हम लोग प्लगिंग करके भी यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक ब्रेकिंग में प्रेफरेबली ये अवॉइड करता है हमारे ट्रक के रगड़ने को, ओके। तो ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is how is hunting prevented in a synchronous motor. Synchronous motor में जो हंटिंग का फिनोमेना होता है, ठीक है, जो वहाँ पे ऑसिलेट करता है हमारा रोटर, ठीक है, वो हम लोग डैम्पर्स के द्वारा उसको प्रिवेंट कर सकते हैं, उसको हम लोग रोके जा सकते हैं by using a damper bars, okay. तो ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is how is the ballast resistance connected in a choke. Ballast resistance किस तरीके से कनेक्ट किया जाता है चोक के अंदर? चोक का अगर आप स्कीमेटिक डायग्राम देखोगे तो सिर्फ सीरियली हम लोग इस बैलास्ट रेजिस्टेंस को कनेक्ट करते हैं, ठीक है, एक बार जाके जरूर देख लीजिएगा। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा।
Next question is what type of rotor is used in a high speed alternator. High speed alternator के अंदर कौन सा रोटर का इस्तेमाल करते हैं? तो वो होता है नॉन सेलेंट पोल टाइप, ठीक है, क्योंकि सेलेंट पोल टाइप जो रहता है, ठीक है, सेलेंट पोल टाइप हम लोग स्लो स्पीड के लिए, लो स्पीड के लिए हम लोग यूज करते हैं, but non salient type type में सिलेंड्रिकल जो हम लोग यूज करते हैं हाई स्पीड अल्टरनेटर में, जहाँ पे स्पीड अराउंड हमारी three thousand R P M तक रहती है। ओके, ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is what type of starter used in a high rating slip ring induction motor. High rating slip ring induction motor में कौन सा टाइप ऑफ स्टार्टर हम लोग यूज करते हैं? तो वो होता है हमारा rotor resistance starter. Option one इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। देखते हैं अभी हमारा next question, which is the colour of light emitted by a sodium vapour lamp. Sodium vapour lamp के द्वारा लाइट कौन से कलर की इमिट होती है? वो होती है हमारे येलो कलर के ऊपर, ठीक है। उसमें भी दो तरीके के टाइप्स रहते हैं, ठीक है, स्टार्टिंग और जब हमारा इनिशियली ग्लो करता है और जब हमारा फुल फुल पावर में ग्लो करता है उसमें भी कलर चेंज होता है, तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is the most important cause of power loss in a transmission line is. सबसे इंपॉर्टेंट कारण क्या है पावर लॉस का ट्रांसमिशन में? वो होता है हमारा रेजिस्टेंस के वो होता है हमारा रेजिस्टेंस के द्वारा, ठीक है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है in an underground cable the insulation thickness mainly depends upon. Underground cable के अंदर जो इंसुलेशन थिकनेस है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है मेनली? वो डिपेंड करती है ऑपरेटिंग वोल्टेज के ऊपर। ओके, ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जाएगा। लोड करंट नहीं होता है, काफी सारे स्टूडेंट लोड करंट करके मार्क करके आते हैं, मैंने काफी पेपर में देखा, ठीक है। देखिए होता क्या है, जो हमारा अंडरग्राउंड केबल में जो हमारा वोल्टेज ग्रेडियंट है वो चेंज होता है, ठीक है, तो इसलिए जो हमारा वोल्टेज के ऊपर ही उसका जो थिकनेस है इंसुलेशन का वो डिपेंड करता है। ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी, ऑपरेटिंग वोल्टेज के ऊपर इसका डिपेंड करता है, ठीक है। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is eight zero five one micro controller के अंदर कितने number of sixteen bit registers है, ठीक है। उसके अंदर हमारे पास में दो सिक्सटीन बिट रजिस्टर्स रहते हैं, सबसे पहला D P T R and P C, ठीक है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। वन मत ध्यान में रख लीजिएगा, there are to, ठीक है। ऑप्शन वन में टू ऑप्शन गिवन है इस तरीके से। Next question is fault tolerance, fault tolerance जो है स्काडा सिस्टम का, उसका मतलब क्या होता है, ठीक है। Fault tolerance of tolerance of SCADA system means, ठीक है, वो होता है हमारी ability to manage and coordinate system error, वो होता है हमारा fault fault tolerance of a SCADA system. SCADA system का फुल फॉर्म बताइएगा, काफी सिंपल है, ठीक है, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। Next question is current in a transmission line under the no load condition is due to. जो करंट रहता है ट्रांसमिशन लाइन में नो लोड कंडीशन में वो किसके द्वारा रहता है? वो रहता है हमारा कैपेसिटेंस ऑफ the line द्वारा, ठीक है। कैपेसिटिव इफेक्ट के द्वारा हमारे पास में नो लोड कंडीशन में भी करंट रहता है हमारे ट्रांसमिशन लाइन में। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is ten times change in a frequency is known as, ठीक है, ten times change in a frequency is known as a decade, ठीक है, सिंपल है। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। देखिए कट ऑफ फ्रीक्वेंसी भी नहीं होगा, लाभ गेन भी नहीं होगा और डेसिबल भी नहीं होगा, बेसिक सा आंसर था decade. Okay, decade that means हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं, decimal ten.
Next question is induced E M F in a D C motor is called as. Induced E M F जो रहता है डीसी मोटर में उसको हम लोग क्या कहते हैं, back E M F. Option three इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। उसका फॉर्मूला क्या आता है, E B is equal to phi P Z N upon sixty A, ठीक है। लैप और यहाँ पे वेव वाउंड के लिए यहाँ पे फॉर्मूला चेंज होता है थोड़ा बहुत, ठीक है, क्योंकि लैप के लिए हमारे पास में A is equal to P रहता है, इसलिए पी और ए कैंसिल हो जाता है। लेकिन फाई क्या होता है, फ्लक्सेस होते हैं, P number of pole, Z number of conductor, N होती है हमारी स्पीड, ए होती है number of armature parallel path और सिक्सटी होता है हमारे कांस्टेंट, ठीक है। तो ये बैक ई एम एफ इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा जो है हमारा option three. Next question is a flow of one lakh electrons per second constitutes a current of, simple है, इसका one point six into ten power minus fourteen ampere ये करेक्ट करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। ध्यान में रखिएगा, थोड़ा सा कन्वर्जन में आपको गलती हो सकती है, लेकिन ये बेसिक सा क्वेश्चन है, अभी भी पूछा जा सकता है ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर भी। Next question is with a change in load the magnitude of change in terminal voltage of an alternator depend of, ठीक है। अगर लोड चेंज होता है तो मैग्नीट्यूड जो चेंज होता है हमारे पास टर्मिनल वोल्टेज का, जो अल्टरनेटर का, वो किस पे डिपेंड करता है, लोड करंट पे और पावर फैक्टर दोनों के ऊपर वो डिपेंड करता है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is alternator are usually design to generate power at, alternator जो है वो पावर जनरेट करने के लिए डिजाइन किए जाते हैं एट पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी, कांस्टेंट फ्रीक्वेंसी के लिए वो डिजाइन किए जाते हैं, ऐसा नहीं कि हम लोग वेरिएबल फ्रीक्वेंसी पे वो जनरेट कर पाए। तो ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is aluminium is preferred to be a bus bar material because of, aluminium का हम लोग इस्तेमाल क्यों करते हैं बस बार को बनाने के लिए, क्योंकि उसकी सबसे मेजर मेजर जो हमारा एडवांटेज है वो हमारे सबसे उसकी कॉस्ट जो है लो रहती है, ठीक है। कॉपर की जो कॉस्ट है, ठीक है, वो ज़्यादा है एज कम्पेयर टू एल्यूमिनियम, ठीक है। तो सबसे मेजर इसका एडवांटेज क्या है कि उसकी कॉस्ट काफ़ी कम होती है, इसलिए हम लोग एल्यूमिनियम का इस्तेमाल करते हैं। तो ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is transformer operates on the principle of, transformer हमारा ऑपरेट करते हैं म्यूचुअल इंडक्टेंस के प्रिंसिपल के ऊपर। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। काफी सिंपल सा पेपर हमें लग रहा है। Next question is dash is a measure of closeness in a shape between a waveform and its fundamental component. उसको हम लोग कहते हैं T H D, total harmonic distortion. ये मेजर है closeness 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 of a shape between waveform and its fundamental component, ठीक है। इस तरीके से कितना हमारे पास में, ठीक है, इस तरीके से हमारा आता है, लाइक हम लोग फिफ्थ हार्मोनिक, थर्ड हार्मोनिक किस तरीके से कंपोनेंट आते हैं, कितना वो क्लोज है हमारे पास में फंडामेंटल कंपोनेंट से, ठीक है, वो हमारा जो वेव फॉर्म है उसको हम लोग कहते हैं टोटल हार्मोनिक डिस्टॉर्शन, ठीक है। अगर हमारा परफेक्ट साइनोसाइडल कुछ इस तरीके से रहता है, अगर हमारा कुछ डिस्टॉर्शन है, ठीक है, लाइक इस दिस, तो हम लोग कह सकते हैं कि उसके अंदर हार्मोनिक प्रेजेंट है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा guys. So next question is dash must be decrease to increase the capacity of a transmission line to transmit the power. तो हमारा जो लाइन इंडक्टेंस है उसको हमें डिक्रीज करना रहता है सो that हमारी जो ट्रांसमिशन लाइन की कैपेसिटी है पावर को ट्रांसमिट करने के लिए वो हम लोग बढ़ा सके, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन थ्री। ये बात ध्यान में रखना होगा। ओके, बढ़ते अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
देखते हैं अभी हमारा next question, display consume least amount of power, ठीक है। जो हमारा देखिए इसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट एक गलत मार्क करके आएंगे। अभी भी मैं बता रहा हूँ, अगर पॉज करके आप मार्क करोगे तो एल ई डी जो है आप मार्क करके होंगे कि सबसे least amount of power consume करता है, लेकिन ये गलत है गाइस, ठीक है। एल ई डी यूनिट्स आजकल आ चुके हैं, लेकिन एल सी डी पैनल जो रहते हैं, ठीक है, एल सी डी डिस्प्ले जो रहते हैं सबसे कम अमाउंट ऑफ लीस्ट पावर वो कंज्यूम करते हैं। तो ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is one thousand hundred K V A thirty three hundred by four forty volt fifty hertz single phase transformer है, नाइन्टी टर्न्स सेकेंडरी वाइंडिंग में, और अज्यूम करते हैं आइडियल ट्रांसफार्मर तो नंबर ऑफ प्राइमरी टर्न्स कितने हो गए। सिंपल है गाइस, ठीक है, अगर आप निकाल पाओगे तो इसका रेशियो क्या हो जाएगा, N one by N two is equal to V one by V two, ठीक है। तो हमारे पास में नाइन्टी नंबर ऑफ जो हमारे पास सेकेंडरी वाइंडिंग पे, ठीक है, नाइन्टी, या फिर हम लोग एन वन लिख लेते हैं, we one कितना हमारे पास थर्टी थ्री हंड्रेड, ठीक है, divide by four forty volt, okay. इसको अगर सॉल्व कर लेते हो तो आपको जो एन वन का वैल्यू आएगा number of primary turns, it will be six seventy five number of turns. Option three इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is star delta starter is used for starting. Star delta starter है वो किसके स्टार्टिंग के लिए यूज किया जाता है, थ्री फेज इंडक्शन मोटर के लिए। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is mass, volume, energy, enthalpy and entropy are dash the thermodynamic properties. Mass, volume, energy, enthalpy and entropy ये किसकी प्रॉपर्टीज है, extensive properties, extensive thermodynamic properties, ठीक है। ये मैकेनिकल से क्वेश्चन पूछा गया था इन्होंने। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। बेसिक भी हम लोग कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है, but somewhat it related to mechanical engineering. Next question is a filament lamp rated one twenty volts and eighty watts, the value of series resistance required to operate this lamp on a two thirty mains is what, ठीक है। एक हमारे पास में फिलामेंट लैंप है जो रेटेड है one twenty volt and eighty watt का, तो कितना उसके अंदर सीरीज रेजिस्टेंस को हम लोग ऐड करना पड़ेगा इस बल्ब को ऑपरेट करने के लिए, ठीक है, at on a two thirty volt mains, ठीक है, टू थर्टी वोल्ट, इस तरीके से कंडीशन हमारे पास में, ठीक है। तो करंट कितना आएगा इसका, ठीक है, eighty divided by one twenty, eighty watt का हमारे पास बल्ब है तो इसका करंट आ जाएगा हमारे पास में जीरो से zero point six seven ampere, okay. ये आ गया हमारा करंट, ओके गाइस। अब देखिए इस केस में जो हमारे पास में ये रेजिस्टेंस ऐड कर रहे हैं, ठीक है, वो जो सीरीज में कनेक्ट कर रहे हैं उसमें भी सेम करंट फ्लो होगा, ठीक है। तो जो वोल्टेज ड्रॉप होगा उस रेजिस्टेंस के अक्रॉस वो कितना हो जाएगा, two thirty minus hundred and ten, ठीक है, हंड्रेड एंड टेन, करेक्ट। तो वो कितना होना चाहिए हमारे पास में, हंड्रेड एंड टेन वोल्ट, ठीक है, that means one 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 twenty volt होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है, it should be one twenty, ठीक है। तो हंड्रेड एंड टेन वोल्ट होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि हमारे पास में बल्ब का रेटिंग कितना है, ये हमारे पास में वन ट्वेंटी वोल्ट का, ठीक है, हंड्रेड एंड टेन वोल्ट होना चाहिए, ठीक है। तो रिक्वायर्ड वाट कितना रहेगा वो रेजिस्टेंस का, hundred and ten volt multiplied by हम लोग करंट कितना रहेगा यहाँ पे जीरो पॉइंट सिक्स सेवन, तो वो रहेगा हमारे पास में seventy three point seven watt, okay. तो जो वाटेज है, ठीक है, वो हम लोग किस तरीके से फाइंड आउट करते हैं, W is equal to V square divided by R, okay. तो यहाँ पे कितना हमारे पास seventy three point seven is equal to V square, ठीक है, हंड्रेड एंड टेन का स्क्वायर डिवाइडेड बाय are. इस आर का वैल्यू निकाल सकते हैं आप आसानी से, वो आएगा हमारे पास one sixty five ohms, nearly equals to आता है, ठीक है। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is a twenty four volt power supply for used as a lighting system can provide maximum. ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लगा, ध्यान से देखिएगा ज़रूर, ठीक है। एक हमारे पास में ट्वेंटी फोर वोल्ट का पावर सप्लाई है जो यूज़ कर सकते हैं लाइटिंग सिस्टम को, और वो प्रोवाइड कर सकता है maximum output current two ampere का, उससे टू एम्पियर करंट हमारा प्रोवाइड कर सकता है। तो लाइटिंग सिस्टम इस तरीके से डिजाइन की जाती है क्योंकि हम लोग सिर्फ उसमें जीरो पॉइंट फाइव वाट का ही बल्ब लगाए, ठीक है, जीरो पॉइंट फाइव वाट का बल्ब है। तो हमें पूछा गया कि एक मैक्सिमम नंबर ऑफ बल्ब जो कि हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं इस पावर सप्लाई को, सिर्फ उसकी अस्सी परसेंट जो मैक्सिमम पावर ट्रांसफर कैपेसिटी है इस पावर सप्लाई की, उसको बिना क्रॉस किए, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी। हमारे पास में चौबीस वोल्ट का बल्ब है, ठीक है, चौबीस वोल्ट का सप्लाई सिस्टम है। टोटल वाटेज अगर हम निकालते, अगर हम लोग करंट से इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास में सिर्फ अड़तालीस वाट का हमारे पास में मैक्सिमम पावर आउटपुट कैपेसिटी है, ये हमारे पास कैपेसिटी है गाइस, ठीक है। और हमारे पास में कितने नंबर ऑफ बल्ब हम लोग कनेक्ट कर पाएंगे, अड़तालीस को अगर हम लोग डिवाइड करते हैं पॉइंट फाइव से, ठीक है, तो हम लोग छियानवे को टोटल बल्ब को कनेक्ट कर पाएंगे। यहाँ पे ऑप्शन में भी गिवन है, गलत आंसर हो जाता था, लेकिन इन्होंने बोला है कि सिर्फ अस्सी परसेंट हम लोग पावर यूज़ करना है, ठीक है। तो अगर हम लोग छियानवे को, ठीक है, छियानवे की अगर हम लोग यहाँ पे बल्ब छियानवे का ही बल्ब हम लोग यहाँ पे लगा पाते हैं, ठीक है। तो छियानवे इंटू अगर हम लोग पॉइंट एट करते हैं तो हमारे पास में जो अस्सी परसेंट हम लोग करते हैं तो उसको हम लोग पॉइंट एट से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारे पास में सेवेंटी सिक्स पॉइंट एट बल्ब आएंगे, ठीक है। अगर हम लोग इसको राउंड फिगर करते हैं तो सेवेंटी सिक्स यहाँ पे ऑप्शन में गिवन है, तो सेवेंटी सिक्स बल्ब हो जाएंगे टोटल, वो अस्सी परसेंट कैपेसिटी हो जाएगी, ठीक है। That mean seventy six bulb भी हम लोग लगा रहे तो भी हमारा जो कैपेसिटी यूज़ कर पा रहे सिर्फ हम लोग अस्सी परसेंट ही यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। हालांकि वो फोर्टी एट वाट देने के लिए सक्षम है, लेकिन हम लोग उसका सिर्फ अस्सी percent, that means ninety six bulb लगा सकते हैं, लेकिन हम लोग सिर्फ सेवेंटी सिक्स बल्ब लगा रहे क्योंकि हमें अस्सी परसेंट कैपेसिटी उसकी एक्सीड नहीं करनी थी। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लगा, ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is in a choke input circuit the first element, सबसे फर्स्ट एलिमेंट रहता है हमारा इंडक्टर, ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। चोक इनपुट फिल्टर सर्किट ही है, ठीक है, सबसे पहला कंपोनेंट है हमारा inductor. Next question is what happens in a buck regulator. Buck regulator के अंदर क्या होता है, आउटपुट करंट जो है वो कांस्टेंट है और कंटिन्यूअस है, ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is what happens during a regenerative braking. Regenerative braking में क्या होता है, वो उसमें D C machine as a D C as a generator करके वर्क करती है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is what happens in a free wheeling diode in a single phase semiconverter. Single phase semiconverter के अंदर फ्री व्हीलिंग डायोड का क्या काम होता है, ठीक है, वो क्या करता है, हमारे डीसी लोड करंट कंटिन्यूस करता है। ये होता है हमारे पास फ्री व्हीलिंग डायोड का। ओके, फ्री व्हीलिंग डायोड, इसके आ, हमारे पास में अलग अलग कंडीशंस बनते हैं। ये फ्री व्हीलिंग डायोड क्या करता है कि हमारा जो डीसी करंट है वो उसको कंटिन्यूसली फ्लो करने के लिए मदद करता है, ठीक है। इसका अगर आप वर्किंग जान लोगे एक बार, इसका अगर आपका जो आउटपुट जो हमारे पास वेव फॉर्म्स है उसको आप समझ लोगे तो जो डीसी करंट का अगर आप आउटपुट देखते हैं तो ये कंटिन्यूस रहता है और वो सिर्फ फ्री व्हीलिंग डायोड के कारण ही होता है, तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर है option three.
Next question is what is a voltage swell. अब आपको तीन कंडीशन ध्यान में रखना होगा। नॉर्मल वोल्टेज कैसा रहता है, वोल्टेज सैग मतलब इसका reduction, voltage swell that means हमारा जो नॉर्मल सिस्टम से वोल्टेज है वो अगर हमारा बढ़ जाता है तो उसको हम लोग कहते हैं वोल्टेज स्वेल। इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, rise in the magnitude of voltages for few cycle. कुछ साइकिल के लिए हमारे पास में मैग्नीट्यूड का राइज हो रहा है, ठीक है, सैग हो रहा है, ठीक है, that means हमारा कम हो रहा है, ठीक है। सैग और स्वेल आपको ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is what is the short circuit current of an alternator dependent on, ठीक है, what is the short circuit current of an alternator dependent on if a line to line fault occur. अगर हमारा लाइन टू लाइन फॉल्ट होता है तो शॉर्ट सर्किट करंट किसके ऊपर डिपेंड करता है, वो सिंक्रोनस रिएक्टेंस के ऊपर डिपेंड करेगा। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is what is the internal voltage drop in ideal constant voltage source. Ideal constant voltage source में जो इंटरनल ड्रॉप रहता है वो जीरो रहता है, ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा आइडियल वोल्टेज सोर्स का। ओके, इसमें जो आर एस है इंटरनल ड्रॉप ये जीरो रहता है और ये प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स है। Next question is three phase four forty volt fifty hertz supply is to be applied to three phase four pole four forty volt start connected induction motor under full load condition. The operating slip of a motor is zero point zero five. Find out the frequency of rotor current. Frequency of rotor current find out करना है, ठीक है। ऑपरेटिंग स्लिप कितना है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव, ठीक है। तो इसी के कारण हमारा जो फिफ्टी परसेंट है, ठीक है, इसका अगर हम लोग पॉइंट ज़ीरो फाइव निकालते हैं तो वो कितना हो जाएगा हमारे पास two point five hertz. That means अगर आप मल्टीप्लाई करते हो fifty multiplied by zero point zero five तो फ्रीक्वेंसी क्या रहेगी रोटर करंट की, वो रहती है हमारी, ठीक है। वो एफ आर क्या रहते हैं, वो स्लिप टाइम्स ऑफ एफ रहता है, ये आपको फार्मूला पता होना चाहिए। तो उसी फार्मूला से हम लोग निकाल लेंगे। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is Hooke's law obeyed the obeyed by every material up to. Hooke's law जो ओबे करता है एवरी मटेरियल का, कौन से लिमिट तक के ऑपरेट करता है वो वो ओबे करता है उसको, वो हमारा प्रोपोर्शनल लिमिट तक ही उसको ओबे करता है। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। एक आपको स्टेटमेंट में बता देते हैं, that means every material obeys Hooke's law within its limit of proportionality, ठीक है, that means proportional limit तक ही वो ओबे करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन is अगर हमारे पास में दो रेजिस्टेंस, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखना होगा। दो रेजिस्टेंस है, अगर हमने ये आर वन हो गया और are to, ये अगर हमने सीरीज में कनेक्ट करके रखा है एक सर्टन सप्लाई में, ठीक है, इस तरीके से, और उसको भी हमने फिर से पैरेलल में कनेक्ट करके रखा लाइक this, ठीक है, तो हमें पावर जो प्रोड्यूस हो रहा है वो कितना रहेगा सीरीज कनेक्शन में। इस कंडीशन में आपको मैं एक बात अभी बता देता हूँ, अगर ये हमारा फर्स्ट कॉम्बिनेशन का रेजिस्टेंस हो जाता है आर वन और ये सेकंड कॉम्बिनेशन में होता है हमारा are to, तो एक ध्यान में रख लीजिएगा R one by R two का रेशियो रहता है ये four times. That means R one क्या है, ये सीरीज का एंड में सीरीज में जब हम लोग कनेक्ट करते हैं, और ये are to क्या है, ये हमारा पैरेलल में, ठीक है। That means अगर हम लोग, that means अभी क्वेश्चन में क्या पूछा गया, पावर प्रोड्यूस, ठीक है, now it is connected in a parallel across the same supply, ठीक है। अगर हम लोग पैरेलल में कनेक्ट करते हैं तो जो हमारा पावर प्रोड्यूस हो जाएगा वो कितना रहेगा सीरीज कनेक्शन से, फोर टाइम्स रहेगा, ठीक है, ध्यान में रखना होगा, it will be the four times.
ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is if a mechanical power input to an alternator is increased but the excitation is kept constant. अगर हमारे पास मैकेनिकल इन पावर इनपुट बढ़ा रहे अल्टरनेटर को, ठीक है, और उसका जो एक्साइटेशन कांस्टेंट रख रहे हैं, तो उसके कारण क्या होता है, रियल पावर हमारा आउटपुट इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। अगर एक्साइटेशन चेंज करते तो हमारा रिएक्टिव पावर पे इफेक्ट होता है, ध्यान में रखना होगा। Next question is if a speed of a D C motor increases, अगर हमारी स्पीड बढ़ाती है डीसी मोटर की, उसके कारण लो टॉर्क भी बढ़ जाए, ठीक है, विथ लो टॉर्क उसके कारण क्या होता है, ठीक है, वो जो मोटर कौन सी होती है, देखिए क्वेश्चन में क्या ऐसा पूछा गया कि if a speed of a D C motor increases with a low torque, low torque के साथ हमारा डीसी मोटर का स्पीड है वो भी इंक्रीज हो रहा है, तो वो मोटर होती है हमारी डीसी डिफरेंशियली कंपाउंड मोटर, ठीक है। इसका कुछ ग्राफ इस तरीके से आता है गाइस, अगर हमारा स्पीड होता है एन और ये अगर हमारा आर्मेचर करंट आए तो ये होता है हमारा differential compound motor and this one with the cumulative compound. Option four इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखते हैं अभी हमारा next question, which of the following logic circuits offers a high speed operation. इसमें से कौन सी लॉजिक सर्किट है वो हाई स्पीड ऑपरेशन प्रोवाइड कराता है, तो वो होता है हमारा emitter coupled logic, E C L logic इसको हम लोग कहते हैं। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is which of the following conditions is not true for a series R L C circuit at resonance. Resonance condition में, सीरीज आरएलसी कंडीशन में इसमें से कौन सा कथन सही नहीं है, कौन सा कंडीशन सही नहीं है, वो है हमारे पास Z is equals to J X L. X L is equals to X C, that means हमारा इंडक्टिव रिएक्टेंस कैपेसिटिव रिएक्टेंस के बराबर हो जाते हैं, पावर फैक्टर भी यूनिटी रहता है, और Z जो है इफेक्टिव इंपिडेंस वो सिर्फ रेजिस्टेंस के बराबर हो जाते हैं। तीनों कंडीशंस करेक्ट है, लेकिन जो थर्ड कंडीशन है is a invalid. Next question is which of the following is not an active element. इसमें से कौन सा एक एक्टिव एलिमेंट नहीं है, वो है हमारे पास में रेजिस्टेंस, एक पैसिव एलिमेंट के अंदर आता है, जो सो जो वोल्टेजेस को या फिर करंट को चेंज करता है उसको हम लोग कहते हैं एक्टिव एलिमेंट। एलिमेंट मैंने आपको बताया था एक्टिव एलिमेंट और पैसिव एलिमेंट में क्या क्या डिफरेंसेस होता है। करंट सोर्स हो गया वोल्टेज डिपेंडेंट करंट सोर्स और voltage source is a type of active element, but resistance is a kind of a passive element, जिसमें हमारे पास में इंडक्टेंस भी आता है और हमारे पास में लाइक कैपेसिटेंस भी आता है। अब आप मुझे बताइएगा कि डायोड एक हमारा एक्टिव एलिमेंट है या पैसिव एलिमेंट है, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। जो भी मैं आपको टाइम टू टाइम ये क्वेश्चंस पूछता हूँ, जरूर पार्टिसिपेट करके इंटरेक्ट करके मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करते चलिएगा, सो that आपका भी उसमें इंटरेक्शन बढ़ जाए। Next question is which category does a Pelton wheel belongs. ठीक है, एक मैंने आपको टेबल भी प्रोवाइड किया था कि पेल्टॉन व्हील एक कौन सा है, एक हमारा इंपल्स टेंजेंशियल फ्लो, ठीक है, पेल्टॉन व्हील टर्बाइन जो हमारे स्पेसिफिक स्पीड उसकी लो रहती है, हेड उसका हाई रहता है, एक हमारा इंपल्स एनर्जी और टेंजेंशियल फ्लो हमारा एक टर्बाइन है। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जाएगा। बाकी के भी आप पढ़ सकते हो, इंपॉर्टेंट है, जैसे पेल्टॉन हो गया, Francis propeller and Kaplan. Next question is the power semiconductor device is used in the three phase fully controlled rectifier feed D C drive is a what. ठीक है, जो पावर सेमीकंडक्टर डिवाइस यूज करते हैं three phase fully control rectifier में, ठीक है, fully control fed fully control rectifier fed D C drive में वो कौन सा रहता है, थायरिस्टर हम लोग इसमें यूज करते हैं। ओके, थायरिस्टर का हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं।
Next question is the speed at which magnetic field of induction motor rotates is referred as a magnetic induction, जो मैग्नेटिक फील्ड रोटेट होती है, ठीक है, इंडक्शन मोटर की, उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं सिंक्रोनस स्पीड, ठीक है। Speed at which magnetic field of an induction motor rotates is preferred as a synchronous speed. इसका फॉर्मूला रहता है N S is equal to one twenty multiplied by F divided by P. F हो गया हमारा फ्रीक्वेंसी, पी हो गया हमारा number of poles. Next question is the rate of doing work is called, rate of doing work is known as a power. Option two इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या, एनर्जी गलत हो जाएगा गाइस, ठीक है। Rate of doing work is called as a power. Next question is the suitable motor for constant speed operation in a cement manufacturing industry. Cement manufacturing industry में एक हमारे पास में आ, कौन सी सूटेबल मोटर है कांस्टेंट स्पीड ऑपरेशन के लिए, वो होती है हमारे पास three phase synchronous motor. Option two इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is the resistance offered by a layer one layer of fluid over the adjacent layer is known as a the resistance offered by a one layer of fluid over the adjacent adjacent layer is known as a viscosity. Option one इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is the current gain value of a common base configuration is, common base configuration का जो है सी बी कॉन्फ़िगरेशन का जो करंट गेन वैल्यू रहता है वो रहता है हमारा less than unity. Option one इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। इसके लिए भी हमने कॉमन कलेक्टर, कॉमन बेस और कॉमन एमिटर का चार्ट प्रोवाइड किया था, वो आपको एग्जामिनेशन में, हर एक एग्जामिनेशन में काम में आता है, ठीक है। Next question is the ratio of drain current to gate voltage is what. Drain current to gate voltage को हम लोग कहते हैं ट्रांस कंडक्टेंस, ठीक है, trans conductance. Field effect transistor में जो रेशियो रहता है change in drain current to change in gate voltage over a defined arbitrary a small interval, उसको हम लोग कहते हैं ट्रांस कंडक्टेंस। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is during the change of a phase from a liquid water to vapour at a constant pressure the dash is constant. Okay, तो जो चेंज होता है हमारे पास में like phase from a liquid to water vapour at a constant pressure, क्या कांस्टेंट रहता है उस केस में हमारे पास में जो टेम्परेचर है वो कांस्टेंट रहता है। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is in a common collector amplifier the voltage gain is, common collector amplifier में जो वोल्टेज गेन रहता है वो कितना रहता है, वो रहता है लेस देन वन। ये भी देखो सेम क्वेश्चन आपको पूछा गया, गेन से रिलेटेड है, उसका भी लेस देन वन ही रहता है। Next question is in a star connected system the phase angle difference between the line and phase voltages. देखिए लाइन और फेज वोल्टेजेस में कितना एंगल का डिफरेंस रहता है, थर्टी डिग्री का। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। That means line voltages lead करते हैं हमारे फेज वोल्टेजेस को बाय थर्टी डिग्री। अब कौन सा किसको लीड करता है, लाइन वोल्टेज लीड करता है फेज वोल्टेजेस को, ध्यान में रख लीजिएगा। काफी कबार स्टूडेंट फेज और लाइन वोल्टेज में कौन सा किसको लीड करता है इसमें गलत होके मार्क करके आ जाते हैं। और यही क्वेश्चन पूछा गया था हालांकि रिसेंटली एन एच पी सी के एग्जामिनेशन में जो फिफ्थ अप्रैल को हुआ था, मैंने अभी दोनों भी सेशंस प्रोवाइड किए थे, ठीक है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is in a single phase full bridge inverter which of the following relation is correct. Single phase full bridge inverter में इसमें से कौन सी कंडीशन करेक्ट है, V R M S equal होता है वी डी सी के। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is which of the following is true with respect to the close loop control system. Close loop control system में इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? देखिए फीडबैक एलिमेंट प्रेजेंट रहता है क्योंकि हमारा क्लोज लूप सिस्टम है, ये तो काफी कॉमन सा है, ठीक है। Maintain the desired output by comparing it with the actual input, ठीक है, ये भी स्टेटमेंट हमारा करेक्ट आ जाएगा, ठीक है। ये क्या करता है हमारे पास में यहाँ पे जो फीडबैक एलिमेंट रहता है, ठीक है, तो जो आउटपुट में चेंज होता है इसको ये एरर करके प्रोवाइड करता है और इसके अकॉर्डिंगली आउटपुट को मेंटेन करता है। यही काम रहता है हमारे फीडबैक कंट्रोल लूप सिस्टम का, ठीक है, और क्लोज लूप सिस्टम का। Error detector output is always more positive, ये गलत हो जाएगा, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है option three, only one and two are correct. Next question is lamination thickness यहाँ पे पूछी गई रोटर की कितना रेंज का होना चाहिए to minimize the eddy current losses. Lamination किस लिए करते हैं हम लोग? To minimize the eddy current loss, और उसका जो थिकनेस होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, between point four M M to five M M. Option three इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is in a purely indicative circuit the voltage lags the current by. Purely indicative circuit के सर्किट के अंदर वोल्टेज करंट को कितने से लैग करता है? नाइन्टी डिग्री से। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is what does the transmission efficiency increases, ठीक है, when does बोला गया, कब हमारी ट्रांसमिशन एफिशिएंसी इंक्रीज होती है? जब हमारा वोल्टेज है और पावर फैक्टर इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। हम लोग इसलिए ट्रांसमिशन इंक्रीज एफिशिएंसी इंक्रीज करने के लिए पावर फैक्टर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा ध्यान देते हैं। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is the flag bits of a dash register are affected when arithmetic operations are executed in a eight zero five one microcontroller, ठीक है। तो जो पी एस डब्ल्यू के रहते हैं, प्रोग्राम स्टेटस वर्ड जिसको हम लोग कहते हैं, उसके रजिस्टर जो है अफेक्ट हो जाते हैं जब हमारा अरिथमेटिक ऑपरेशन है वो एग्जीक्यूट होता है eight zero five one microcontroller के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है the unit of power is, simple है, वैट। पावर का यूनिट क्या है हमारा? वैट। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is in a series parallel combination of resistance minimum number of resistance कितने रिक्वायर्ड रहेगा। अब देखिए इसमें काफी इंटरेस्टिंग आपको दिमाग लगाने वाली चीज़ है। सीरीज पैरेलल अगर कॉम्बिनेशन कराते, ठीक है, सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन, अगर आप यहाँ पे दो रेजिस्टेंस लेते हो तो यहाँ पे सिर्फ हम लोग पैरेलल कॉम्बिनेशन कर पाएंगे या फिर हम लोग सीरीज कॉम्बिनेशन कर पाएंगे, लेकिन अगर आप यहाँ पे थर्ड रेजिस्टेंस ऐड करते हैं तो हमारे पास में एक सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन ये बन जाता है। That means number of resistance required is three, तीन नंबर ऑफ रेजिस्टेंस हमें रिक्वायर्ड रहते हैं, one two and three. Next question is the dielectric constant of impregnated paper insulation is what. Dielectric constant जो है इम्प्रेग्नेटेड पेपर का वो कितना है हमारे पास? Three point five. Option three इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। अब यहाँ पे मैंने आपको डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल के डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट और डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ यहाँ पे मेंशन करके रखी है, वीडियो पॉज करके एक बार पढ़ लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए यहाँ से आपको क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट ऑफ पेपर, ठीक है, और इसकी डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ भी ध्यान में रख लीजिएगा। Next question is a voltmeter range has a zero to fifty, zero to ten volt and an internal resistance of hundred kilo ohms. Okay, how can a single resistance be connected to this voltmeter to extend the range of zero to fifty? देखिए zero to ten volt का हमें रेंज है उसकी और हमें zero to fifty volt इसका रेंज एक्सटेंड करना है, तो हमारे पास में जो इंटरनल रेजिस्टेंस है इसका हंड्रेड किलो ओम्स का, ठीक है। अगर आपने देखा होगा कि जब हम लोग वोल्टमीटर की रेंज एक्सटेंड करते हैं तो उसके सीरीज में हम लोग high value of series resistance जिसको हम लोग मल्टीप्लायर करके कहते हैं वो उसको कनेक्ट करते हैं, ठीक है। तो उसी के कारण अगर हमारे पास में जीरो टू टेन है, जीरो टू फिफ्टी करना है और उसका इंटरनल रेजिस्टेंस है हंड्रेड है, तो हम लोग उसके सीरीज में Four ohm four kilo ohms का एक मल्टीप्लायर कनेक्ट करेंगे। तो ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। और आपको ये बात ध्यान में रख लीजिए, जब जब हम लोग मल्टीप्लायर एमीटर का रेंज एक्सटेंड करते हैं तो उसके सीरीज में हम लोग एक शंट वैल्यू जो है, जो लो वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस रहता है, वो कनेक्ट करते हैं, ठीक है। दोनों भी बात ध्यान में रखनी होगी। इस सेशन में आपको क्विकली इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि ये काफ़ी ये पुराना पेपर है और हम लोग ये चाहते हैं कि किस तरीके से क्वेश्चन प्रीवियसली पूछे गए इसका सिर्फ एनालिसिस करें। रेगुलर सेशन में मैं आपको पता है काफ़ी टेबल्स और चार्ट के साथ आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर कराता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा गाइस। देखिए इसमें काफ़ी कबार काफ़ी स्टूडेंट में हमने कल ही क्वेश्चन पूछा था हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को इसमें दिक्कत गई थी, ठीक है। इसमें क्या बताया गया कि हमारे पास में टेबल दिया गया ओपन सर्किट टेस्ट रिजल्ट का डीसी जनरेटर का रेटेड स्पीड पे, तो इसलिए रेसिडुअल वोल्टेज कितना होगा जनरेटर में यहाँ पे बोला गया था। यहाँ पे हमारा हालांकि यहाँ पे ऑप्शन में टेन वोल्ट गिवन है, ठीक है, लेकिन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आता है यहाँ पे हम लोग, हालांकि इस जो एमपी सब इंजीनियर के एग्जामिनेशन में यहाँ पे इसका आंसर फिफ्टीन वोल्ट गिवन था, लेकिन आपको ध्यान में रखना होगा चाहिए कि जो रेसिडुअल वोल्टेज रहता है जनरेटर का उसका रेंज रहता है वन टू टू वोल्ट, और दो से तीन स्टूडेंट ने इसका करेक्ट आंसर मार्क किया। आप देख सकते हो फील्ड करंट जब हमारा जीरो रहता है तब हमारे पास जो ओपन सर्किट वोल्टेज है वही हमारे पास में रेसिडुअल वोल्टेज, और ये काफ़ी ज़रूरी रहता है to develop E M F in the generator. तो ऑप्शन इस, इस इसमें तो ऑप्शन में तो हम लोग मार्क नहीं कर सकते, लेकिन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा वन वोल्ट, ध्यान में रख लीजिएगा। Next question and the last question of this session is what the maximum peak emitter current of a U J T at twenty-five degree centigrade is what? Maximum peak emitter current कितना होता है U J T का, ठीक है, twenty-five degree centigrade. ये बुक का क्वेश्चन है गाइस, ठीक है, उसमें U J T के कैरेक्टरिस्टिक्स बुक से बताई गई है, मैं आपको रेफरेंस बुक का भी नाम बता दूंगा अगर आप चाहते हो तो। तो वो होता है हमारे पास में two amperes. Okay, option two इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। और मैक्सिमम इसका इंटरबेस वोल्टेज भी थर्टी फाइव वोल्ट्स का होता है, थर्टी फाइव वोल्ट्स का, ठीक है। एक चार्ट के द्वारा ही उन्होंने क्वेश्चन पिक करके पूछ लिया था, तो ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। ये थे गाइस कुछ hundred important questions of M P sub engineer जो आपको पूछे गए थे। इसके अलावा भी आपको इसके रिलेटेड जो बाकी सेशंस है मैंने आपको मेंशन किए थे, आपको जाके ज़रूर देखना है, मैं आपको रिकमेंड करूंगा हंड्रेड परसेंट, और हमारे एप्लीकेशन को भी डाउनलोड करना है। आपको आज का सेशन कैसा लगे ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। जो रिसेंट सेशन है आपको नॉन टेक्निकल के अगर आपको देखने होंगे तो यहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हो। हमारे चैनल COACHIFY और Electrical Engineering MCQs को यहाँ पे आप क्लिक करके ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। टेलीग्राम चैनल को चुनिएगा सो that आपको आपके साथ हम लोग इंटरेक्टिव डिस्कशन करते रहेंगे। कोई भी दिक्कत आती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। So guys, thanks for watching this session, have a nice day.